आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, हमें यह प्रश्न दे रखा है कि एक बिंब एक स्थिर समतल दर्पण के सामने गति करता है, ठीक है? तो बिंब के प्रतिबिंब का वेग क्या होगा, ठीक है? हमें विकल्प नंबर एक दे रखा है, ये ये है विकल्प नंबर दो, ये है विकल्प नंबर तीन और ये है विकल्प नंबर चार, ठीक है बच्चों? अब पहला विकल्प क्या कह रहा है हमें, बिंब के वेग का परिमाण व दिशा समान है, ठीक है? दूसरा विकल्प कह रहा है कि बिंब के वेग के परिमाण तो समान है पर दिशा क्या है, विपरीत है, ठीक है? तीसरा विकल्प क्या कह रहा है, बिंब के वेग के परिमाण के समान है, दिशा या तो बिंब के समान होगी या उसके विपरीत होगी, ठीक है बच्चों, या तो समान होगी या विपरीत होगी। पहला विकल्प तो कह रहा है कि परिमाण और दिशा दोनों समान है, दूसरा कह रहा है कि परिमाण और दिशा विपरीत है, तीसरा कह रहा है कि समान भी हो सकती है, ठीक है, समान या विपरीत दोनों में से कोई एक होगी। और चौथा विकल्प क्या कह रहा है कि बिंब के वेग के परिमाण के समान है, इसकी दिशा बिंब के साथ कोई ऐसा कोण बनाती है जो बिंब की गति की दिशा पर निर्भर करती है। यानी ये चौथा विकल्प क्या कह रहा है कि बिंब की गति की दिशा और उसके कोण पर निर्भर करता है, ठीक है बच्चों। तो देखो इस प्रश्न को करने के लिए हम क्या करते हैं, चित्र देख लेते हैं, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे देखो ये है हमारा बिंब। बिंब क्या कर रहा है, पहले भाग के अंदर क्या कर रहा है, दर्पण के सामने गति कर रहा है। तो इस ये क्या करेगा, दर्पण के इस तरफ ये भी सामने गति करेगा प्रतिबिंब भी। तो यहाँ पे दिशा क्या है, परिमाण तो समान है, परिमाण क्या है, समान है, ठीक है, पर दिशा क्या है, विपरीत है। परिमाण समान और दिशा विपरीत, परिमाण तो समान है और दिशा क्या है, विपरीत है, ठीक है बच्चों। इस चित्र से हमें ये पता चला कि परिमाण समान और दिशा विपरीत, ठीक है। अब देखो अगर मान लो कि जो बिंब है वो क्या कर रहा है, दर्पण से दूर जा रहा है, तो ये प्रतिबिंब भी क्या जाएगा, दर्पण से दूर जाएगा, ठीक है। प्रतिबिंब भी क्या करेगा, दर्पण से दूर जाएगा, यानी इन दोनों का जो वेग की दिशा होगी वो क्या होगी, दोनों के वेग की दिशा क्या हो जाएगी, विपरीत हो जाएगी, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पे देखो दोनों क्या कर रहे हैं, दूर जा रहे हैं, तो ये भी दूर जा रहा है तो ये भी दूर जा रहा है। अगर प्रतिबिंब के इस दर्पण के सापेक्ष दोनों का वेग देखा जाए तो ये भी दूर की तरफ है और ये भी दूर की तरफ है, यानी दिशा क्या हो गई, इन दोनों के वेग का परिमाण भी समान और दिशा भी समान हो गई, ठीक है बच्चों। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या कह रहा है कि अगर ये थीटा कोण पे अगर बिंब आता है तो प्रतिबिंब भी क्या आएगा, थीटा कोण पे आएगा, तो ये थीटा कोण हो जाएगा। तो देखो इस तरफ जो घटक हो जाएगा जो वेग का बिंब का, वो क्या हो जाएगा, v cos theta i cap, और ऊपर की तरफ क्या हो जाएगा, v sine theta j cap. तो इस तरफ जो इसका घटक होगा वो क्या हो जाएगा, अलग हो गया, विपरीत हो गई दिशा, और ऊपर वाले घटक की दिशा क्या हो गई, समान हो गई। यानी एक ही तरफ़ में, यानी एक ही कोण पर अगर ये कर रहे हैं तो दिशा विपरीत भी होगी, एक घटक की विपरीत हो गई, एक घटक की समान होगी, यानी विपरीत और समान दोनों एक साथ होगी। और वो किसके ऊपर निर्भर कर रहा है कि किस कोण के ऊपर ये आ रहा है, ठीक है बच्चों, किस कोण पे आ रहा है और किस प्रकार ये गति कर रहा है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ से हमारा विकल्प नंबर चार, पहला विकल्प कह रहा है कि परिमाण व दिशा समान है, ये तो गलत हो गया। परिमाण के समान और दिशा विपरीत है, ये भी गलत हो जाएगा। अब परिमाण के साथ दिशा समान व दिशा समान या विपरीत हो सकती है, ठीक है, तो दस दिशा समान और विपरीत दोनों एक साथ हो सकती है। वो क्या करेगी, इस दिशा में बिंब के साथ कोई ऐसा कोण बनाती है जो गति की दिशा पर निर्भर करती है, ठीक है बच्चों। तो विकल्प नंबर चार हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।